ओनली थ्री मिनट्स में करूँगा टॉपिक क्लियर। आज की वीडियो में दोस्तों हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में सेल्स इनवॉइस की Print में आप GST RATE का सेपरेट कॉलम Show कराना चाहते हैं तो किस तरह से Show कराएँगे, और इस कॉलम में जो भी प्रोडक्ट आप सेल करने जा रहे हैं उन प्रोडक्ट पर आपने कितना GST टैक्स RATE सेट कर रखा है उसको भी Show कराना है तो किस तरह से Show कराएँगे। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जिस भी सेल्स इनवॉइस की प्रिंट आउट निकालनी है आप उसको इस तरह से ओपन कर लीजिए। अब ये जानते हैं दोस्तों कि GST RATE के कॉलम में GST RATE जो Show होगी वो कहाँ से होगी। तो इसके लिए दोस्तों क्या करेंगे कि हमने जो भी Stock Item क्रिएट किए हैं उन Stock Item को क्रिएट करते समय उस Stock Item पर जो भी GST टैक्स RATE है हमने सेट कर दिया था। जैसे कि अमन्स Stock Item पर मैंने इंटीग्रेटेड टैक्स के कॉलम में 12% सेट किया है और यही दोस्तों यहाँ से उठकर आएगा, है ना। तो चलिए दोस्तों अब आप क्या करते हैं, हम यहाँ पर आ जाते हैं फिर से सेल्स इनवॉइस की प्रिंट आउट निकालने के लिए इस जगह पर, है ना। अब यहाँ पर दोस्तों हम आ गए और इस जगह पर क्या करना है, जब आपको इसकी प्रिंट आउट निकालना है तो ऊपर यहाँ पर Print का बटन मिलेगा, इस पर कर दीजिए क्लिक। जैसे आप Print के बटन पर क्लिक करेंगे बाय डिफॉल्ट करंट सिलेक्ट होकर आएगा, आपको करंट ही सिलेक्ट रहने देना, एंटर प्रेस कर देना। दोस्तों आप आ जाएँगे इस जगह पर। यहाँ आपको एरो के द्वारा कॉन्फ़िगर को सिलेक्ट करना है और एंटर प्रेस कर देना। दोस्तों आप आ जाएँगे प्रिंटिंग कॉन्फ़िगरेशन में, और प्रिंटिंग कॉन्फ़िगरेशन में जब आप आ जाएँगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे जाना होगा स्टेटरी डिटेल्स में। जैसे कि मैं देखिए यहाँ पर स्टेटरी डिटेल्स में आ गया। इस जगह पर जब आप आएँगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें लिखा होगा show GST rate in percentage. इसको दोस्तों आपको यस करना होगा और यस करने के लिए कीबोर्ड से एंटर प्रेस करना होगा। तो मैंने show GST rate in percentage को सिलेक्ट किया और यस करने के लिए कीबोर्ड से एंटर प्रेस कर दिया। तो दोस्तों आप देखिए स्टेटरी डिटेल्स के अंदर यहाँ पर show GST rate in percentage yes हो गया। अब मैं क्या करूँगा, दो बार एस्केप की प्रेस करूँगा, इस जगह पर आ गया। अब Print से पहले इसका प्रीव्यू देखता हूं, तो प्रीव्यू को मैंने सेलेक्ट करके एंटर प्रेस किया, अल्ट के साथ जेड करके इसको जूम कर देते हैं और थोड़ा सा जूम कर देते हैं। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर एचएसएन कोड के कॉलम के बगल में यहाँ पर GST RATE का कॉलम आ गया और इस GST RATE के कॉलम में जो भी प्रोडक्ट मैं सेल करने जा रहा हूं, है ना, उन पर जो भी मैंने GST tax rate, rate set कर रखा है वो यहाँ पर आ गया। जैसे कि अमंड्स पर मैंने 12%, शुगर पर 5% GST tax rate set कर रखा है, तो वो इस जगह पर इस सेपरेट कॉलम में हमको Show होने लगा। तो इस तरह दोस्तों आप सेल्स इनवॉइस की प्रिंट आउट में जो भी प्रोडक्ट सेल करने जा रहे हैं ना, उनका GST tax rate GST rate के सेपरेट कॉलम में Show कराना चाहते हैं तो इस तरह से Show करा सकते हैं। अब दोस्तों आपको क्या करना है, इसकी प्रिंट आउट निकालनी है तो एस्केप की प्रेस कीजिए, एक बार और एस्केप की प्रेस कीजिए, आप इस जगह पर आ जाएँगे। Print को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे दोस्तों तो इसकी प्रिंट आउट निकल आएगी। इसी तरह से दोस्तों तीन तीन मिनट की वीडियो में Tally Prime सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो टॉपिक है उनको क्लियर करने के बारे में आप जानना चाहते हैं तो यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाकर तीन तीन मिनट की वीडियो से Tally Prime सॉफ्टवेयर में वर्क करने से रिलेटेड टॉपिक बेहद आसानी के साथ क्लियर कर, क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।